जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के brahmastra series में आज हम परमाणु संरचना के बारे में बताएंगे और bpsc daroga and other competition में कितना मार्क का पूछा जाता है ये तो बताएंगे ही, साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि आपको किस तरीका से पढ़ना है। यदि आप स्टार्टिंग स्टेज के हैं, एक दो साल के अंदर में शुरू किया है और अभी आपको क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का सही सही जानकारी नहीं है, तब आप ये guide video देखिए, जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। यदि नहीं, आप खुद एनालिसिस एक दो साल तीन साल यदि से तैयारी कर रहे हैं और खुद एनालिसिस किए हैं तो आप guide video को स्किप कीजिए और आप सीधा टेस्ट वीडियो जाइए। टेस्ट वीडियो को आपको टॉपिक वाइज करने से फ़ायदा क्या होगा कि आपको टॉपिक वाइज तैयारी हो जाएगा और आपकी वो हर छोटी छोटी कमी जिसके वजह से आप सिलेक्शन से नहीं रुकिएगा, तो आप समझ गए कि आपको क्या पढ़ना है। और जो फर्स्ट वाले हैं आपको तो guide video के साथ साथ टेस्ट वीडियो भी देखना है, फिर भी आपको थोड़ा लगता है कि हम मेरा अच्छा स्कोर नहीं है, तो आपको घबराने का जरूरत नहीं किया, क्योंकि शुरुआत में सबको दिक्कत होता है। शुरू में हम भी आए थे तो हमको भी बहुत दिक्कत हुआ था। तो ऐसा नहीं है कि आपको दिक्कत होता है हमको नहीं दिक्कत होता है, भाई हम लोग इंसान हैं, सामान्य इंसान हैं। लेकिन हाँ, धीरे धीरे करने से वो धीरे धीरे क्या होता है, याद करने का शक्ति बढ़ता है, आपका एकाग्रता बढ़ेगा। आपका ये जो आप कहिएगा कि आए और एक दो दिन में यदि हम बीपीएससी निकाल लिए तो भाई बीपीएससी आपके औकात की से बाहर का है। इसीलिए यदि आप चाहते हैं बीपीएससी निकालना तो आप में सबसे ज़्यादा होना चाहिए एकाग्रता होना चाहिए। किसी से तुलना नहीं कीजिए कि फलना बहुत पढ़ने में तेज है, वो बहुत पढ़ने में तेज है। यदि ऐसा भावना रखते हैं, अपने आप को किसी से कंपेयर करते हैं, तो सबसे बड़ा ज़िंदगी में गलती कर रहे हैं। वो कंपेयर भी मत कीजिए। तीसरा बात जो है वो कमिटमेंट है। कमिटमेंट कर देने का मतलब ये हो गया कि एक बार यदि हम कमिटमेंट कर दिए तो अपने आप का भी नहीं सुनेंगे। उसके लिए चाहे आपको रिश्तेदार छोड़ना हो छोड़ सकते हैं, जो भी हो जाए, दोस्त पड़ोसी वगैरह वगैरह जो भी हो, आपका जितना भी रिलेशन सब सबको आप छोड़ सकते हैं। देखिए, सफलता आपको लेना है ना, वो सपना होना चाहिए, वो जज्बा होना चाहिए, वो जुनून होना चाहिए आपके अंदर, जिससे कि आप सफल हो सके। ऐसा नहीं है कि आपको बीपीएससी पास करना है, अरे कल पढ़ लेंगे, परसों पढ़ लेंगे। भाई सपना तो सब देखता है, लेकिन पूरा किसी किसी का होता है, सबका नहीं होता है। और जिसका पूरा होता है जाके उसके चार साल पाँच मेहनत जाके देख पीछे कितना मेहनत किया है। जब सब सो रहा था, जब सब एंजॉय कर रहा था, जब कोई लॉकडाउन में छुट्टियां मना रहा था, घर पे फंक्शन पार्टी में एंजॉय कर रहा था, लेकिन बंदा वो दिन रात करके पढ़ रहा था। ऐसे नहीं होता है भाई। बीपीएससी मजाक नहीं है कोई खेल में। जो हकीकत बताते हैं, हम सच बताते हैं। थोड़ा आपको ख़राब भी लगेगा कि सर जो बताते हैं वो डायरेक्ट बोलते हैं कि ये तेरी औकात की बाहर का बात है। देखिए, औकात सबकी समान होता है और सब में एक क्वालिटी होता है, एक विशिष्टता होता है। आप अपनी पावर को समझो ना कि मैं क्या कर सकता हूँ, और जिस दिन पावर आप समझ जाएंगे उस दिन आपको पढ़ने में भी बहुत मज़ा आएगा। पढ़ने के साथ ही आपको हर वो काम करने में, क्योंकि एक्स्ट्रा एक्टिविटी भी आपका होना चाहिए, उसमें भी मज़ा आएगा। और सबसे बड़ी बात है ना, यदि आपको पास करना है तो वो आपकी सपना होना चाहिए, सोते जागते, और वो आपकी जुनून होना चाहिए। आप जितना एनालिसिस, यदि जिस दिन आप उसमें एनालिसिस करना शुरू किए, समझ लीजिएगा कि उसके दो साल के के अंदर में हमको जॉब होने वाला। जिस दिन आपके दिमाग में यदि सो रहे हैं वो क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा है, जिस दिन जो टॉपिक पढ़ा है वो याद में आ रहा है, एक सप्ताह का बात याद आ रहा है, जिस दिन रिलेशन, दोस्ती, यार, ये प्यार मोहब्बत, ये सब दिमाग से बाहर निकलना शुरू हो गया, और जिस दिन तुम्हारा पढ़ाई का चीज़ याद आने लगा, समझ लेना कि हम सिलेक्शन के बहुत करीब आ गए हैं। चलिए बहुत बात कर लिए, थोड़ा ये हो सब होते रहता है। चलिए हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। परमाणु संरचना में आपको क्या सब पढ़ना है, तो सबसे पहले देखिए परमाणु संरचना का हम थोड़ा ऐतिहासिक पृष्ठभूमि बता देते हैं कि कैसे पढ़ना चाहिए जिससे कि आपका पढ़ाई काफ़ी बेहतर हो सके। कि परमाणु संरचना सीधा नाम परमाणु से ही सीधा संबंधित है कि जितना भी इसमें बात होगा वो परमाणु से रिलेटेड बात होगा, उसी के इर्द गिर्द में बात घूमेगा। तो सबसे पहला देखिए कि इसका ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, परमाणु का सिद्धांत सबसे पहले किसने दिया था। सबसे ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में देखें कि ऋषि कणाद ने सबसे पहले परमाणु सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। जो जानने योग बना है वो है जॉन डाल्टन की परमाणु सिद्धांत। और जॉन डाल्टन साहब ने बताए थे कि परमाणु जो है वो अविभाज्य है, उसका विभाजन कभी भी नहीं किया जा सकता है। यदि आप पर आप यदि पढ़ रहे हैं तो आपको भी पता होगा कि जॉन डाल्टन का यही था, और उसी की वजह से यही कहीं ना कहीं वो गलती किए थे। जो आधुनिक रसायन शास्त्री सब थे, इसका खोज करना शुरू किया और परमाणु का भी विभाजन हो गया, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। इसके बाद भी छोटे छोटे पार्ट में हुआ है। इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन आया ना, तो इलेक्ट्रॉन जब ये आया तो इलेक्ट्रॉन का का खोज किसने किया था, जे जे थॉम्सन। तो अब जे जे थॉम्सन का क्या मॉडल है ये देख लीजिए। इसके बाद आपको प्रोटॉन, अब प्रोटॉन का खोज किसने किया था और उसका क्या मॉडल है वो देखिए। न्यूट्रॉन का खोज किसने किया था वो देखिए और उसका भी मॉडल है। इसके बाद केंद्र का खोज किसने किया था आपको भी पता है, वो रदरफोर्ड ने किया था। तो आप रदरफोर्ड का जो मॉडल है, जो सिद्धांत है, वो सिद्धांत को देखिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेता है, वो बीपीएससी वाले नहीं पूछता है। अदर कंपटीशन जैसे आप रेलवे दे रहे हैं वहाँ आपको मिलेगा यहाँ से क्वेश्चन। यदि आप और भी एसएससी, बैंकिंग इस सब का एग्जाम दे रहे हैं या बिहार पुलिस छोटा छोटा एग्जाम दे रहे हैं जो ट्वेल्थ लेवल का है, तो वहाँ से इस सिद्धांत से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। और सिद्धांत छोड़ दीजिए, डायरेक्ट क्वेश्चन उठाता है इलेक्ट्रॉन का खोज किसने किया था, तो जे जे थॉम्सन ने।
तो ये सीधा पूछता है। लेकिन यदि आप बीपीएससी का यदि तैयारी कर रहे हैं तो उसमें क्वेश्चन पूछने का क्राइटेरिया अलग होता है और उसको हम लास्ट तक जरूर बताएंगे कि आपको किस प्रकार से और कैसे पढ़ना चाहिए। अब ये समझिए, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ये आखिर कौन सा वाला है। इस वाला को थोड़ा हम आसान भाषा में समझाते हैं। देखिए इलेक्ट्रॉन जो है, ये दिख रहा है आपको, electron, proton, neutron. Electron, proton, neutron समझने से पहले आप एक परमाणु समझिए। परमाणु एक गेंद ले लेते हैं, सीधा सा एक एग्जांपल लेते हैं एक गेंद का। एक गेंद तो आप सब, क्योंकि बचपन से क्रिकेट खेलने का सबको शौक होता है, आपको भी शौक होगा, आप भी क्रिकेट खेले होंगे, तो आप गेंद के बारे में तो भली भांति जानते हैं। परमाणु क्या है? एक बॉल है, बॉल है। इस बॉल पे ही आपको समझाते हैं। देखिए बॉल के ऊपरी में आप देखिएगा, बॉल के ऊपर जब नया लेते हैं बॉल तो कुछ कलर का रहता है, चाहे जो भी कलर हो, रेड कलर, पीला कलर, सुगा पंछी कलर, बहुत सारे कलर होता है, वो कलर होता है। तो ठीक ये जो देख रहे हैं ये ये आपका एक परमाणु है, इतना बड़ा एक परमाणु है। ये देखिए परमाणु के ये बाहरी वाले भाग, ये बाहरी वाले भाग में क्या है, आपको इलेक्ट्रॉन घूमते हैं। क्या घूमते हैं? इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन का चार्ज हमेशा निगेटिव होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। इलेक्ट्रॉन कभी भी पॉजिटिव नहीं होता, हमेशा निगेटिव चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन ही बाहरी कक्षा में घूमता है। इसके बाद अब ये भी क्वेश्चन उठता है ना, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ रहता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो होता है वो नाभिक में होता है, केंद्र, क्योंकि गेंद का भी तो कहीं केंद्र होगा, बॉल का केंद्र होगा ना, तो बॉल के जो केंद्र, अंदर का जो केंद्र होगा, मतलब ये जो केंद्र है, ये केंद्र में क्या होता है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होता है, और उसे ही क्या कहता है, न्यूक्लियस कहा जाता है। और यहाँ से बीपीएससी क्वेश्चन पूछा है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को क्या कहा जाता है, तो न्यूक्लियस। और ये टॉपिक, ये चैप्टर देखें, ये तो समझ गए आप यहाँ। इसके साथ ही अब ये पूछता है कि इसमें साथ में आप परमाणु आ गए तो परमाणु संख्या निकालने का जो फॉर्मूला है वो आपको थोड़ा बहुत याद रहना चाहिए। One S, two S, two D, three S, ये आपको याद होना चाहिए। ये थोड़ा दे, देख लीजिएगा आप और उसे देखने के बाद समझ लीजिएगा। इसके बाद भी कुछ कुछ आपको परमाणु संख्या भी याद होना चाहिए, और परमाणु संख्या याद होना चाहिए तो आपको परमाणु संख्या के साथ साथ आपको इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या निकालना आना चाहिए, और साथ में परमाणु द्रव्यमान भी आपको पता होना चाहिए कि भी तत्व का, जैसे हम आयोडीन लिए तो आयोडीन का परमाणु संख्या कितना है और आयोडीन का परमाणु द्रव्यमान कितना है। यहाँ से क्वेश्चन बीपीएससी का जो पूछने का क्राइटेरिया यहीं से पूछता है। कभी आपको पूछेगा इलेक्ट्रॉन का संख्या दो हो, न्यूट्रॉन का संख्या दो हो, प्रोटॉन का संख्या भी दो हो, तो परमाणु द्रव्यमान कितना हुआ, तो आपको ये पता होना चाहिए ना कि परमाणु द्रव्यमान किसका होता है। तो परमाणु द्रव्यमान जो होता है केंद्र, केंद्र में क्या क्या चीज़ होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या को मिला के। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का संख्या को ऐड कर दीजिए, जितना मान हो गया वो क्या हो गया आपका परमाणु द्रव्यमान हो गया। तो आप परमाणु द्रव्यमान समझ गए। समस्थानिक और समभारित का भी आप देख लीजिएगा उसका डिफिनीशन और उसे किस प्रकार से निकाला जाता है ये भी समझ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया है एक बार। इलेक्ट्रॉन संख्या निकालना समझ जाइए, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ये सब आप क्या कीजिए, कैसे निकाला जाता है आपको बुक में डिटेल से दिया हुआ है। लुसेंट में यदि आप पढ़ रहे हैं तो देखिए बारह बुक पढ़ने से अच्छा होता है एक बुक को बारह बार पढ़िए, जिससे कि आपको याद हो। देखिए कंटेंट के पीछे आजकल लोग बहुत भाग रहा है, थोड़ा जाके यहाँ पढ़ लेता है, थोड़ा जाके वहाँ पढ़ लेता है। ऐसा आपको नहीं पढ़ना है। यदि ऐसा पढ़ रहे हैं तो ज़िंदगी में सबसे बड़ा गलती कर रहे हैं। आप कहीं भी जिससे एक मानते हैं और आपको लगता है, क्वेश्चन बैंक एनालिसिस कीजिए, सिलेबस एनालिसिस कीजिए और देखिए कंटेंट यदि जिस सब बुक को हम पढ़ रहे हैं उस बुक में यदि कंटेंट उतना अवेलेबल है तो उस बुक को पढ़िए, और एक बार नहीं बारह बार दस इतना पढ़िए कि उस बुक को यदि आप सो सो के यदि आपको कोई पेज, कोई भी पेज से आपको क्वेश्चन कर देना तो वो आपके दिमाग में चलते रहना चाहिए, याद आना चाहिए। इस तरीका से पढ़िए ना। आए बारह वो बुक पढ़ लिया, पता चला कि हमको कोई भी बुक का कुछ भी याद नहीं है। अरे न, तुमको रिजल्ट लेना है ना, थोड़ी मास्टर बनना है आगे, सब दिन यहाँ पढ़ाना थोड़ी है। यदि पढ़ाना है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, बारह बुक ही बारह सौ बुक पढ़ो भाई, बारह सौ बुक भी पढ़ेगा ना तो भी तुमको नॉलेज कम ही लगेगा। इसमें नॉलेज का ज़रूरत नहीं है, इसमें है कि स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क, ये कभी दूसरे वीडियो में हम आपको एक्सप्लेन करके बताएंगे कि क्या स्मार्ट वर्क होता है, क्या हार्ड वर्क होता है। इस वीडियो में बहुत चीज़ें हम ऐसे बहुत आपका टाइम ले लिए। तो सबसे पहले आप समझ गए ये सब निकालना। अब आप बीपीएससी में समझ लीजिए कि इसमें कितना मार्क का क्वेश्चन, बीपीएससी में एक मार्क का क्वेश्चन पूछा जाता है हर एक साल। ये देखिए तो तिरसठवीं से रेगुलर पूछना शुरू कर दिया है। तिरसठवीं से पहले बीपीएससी चौवालीसवीं में पूछे थे, चौवालीसवीं, बयालीसवीं, बयालीस में तो दो क्वेश्चन आए थे, उनचालीस, इकतालीसवीं, उनचालीसवीं, इस प्रकार से उनचालीसवीं से शुरू है अभी तक, मतलब बीच में गैप किए थे अच्छा खासा, लेकिन तिरसठवीं से रेगुलर कंटिन्यूटी पूछ रहे हैं, तिरसठवीं, चौंसठवीं, पैंसठवीं और छियासठवीं रेगुलर पूछे हैं। तो आप समझ गए कि ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है, मार्क दिलाने की क्षमता रखता है इस टॉपिक। तो आपको ये एक मार्क लेना है, और एक मार्क आप कैसे लेंगे जब तक ये आप चीज़ आपको याद नहीं होगा। एक बार क्वेश्चन पूछ लिया है तो आप तो समझ गए ही। तो चलिए ठीक है, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।